यूपी के रामपूर में किसानों ने अंबेड कर पार्क पर जमा होकर केंद्र सरकार और योगी सरकार पर जम कर बरसे किसानों ने कहा कि यह कैसी सरकार है जो किसानों को बरबाद करने पर तुली है खेतो में किसानों का गन्ना पड़ा पका खड़ा है और चीनी मेले बंद पड़ी है ऐसे में किसानों को भारी मुकसान हो रहा है और सरकार आक बंडे बैठी है दौरान किसानोंने जम्कर नारेबाजी कर अपना विरोध प्रदर्सन जाहिर किया किसानों मेरी जिला प्रशाषन के माधम से सरकार से अपील है कि जल्द चीनी विलो का संचालन किया जाया और बकाया किसानों का दिया जाया वही किसान जुबेर खान ने भी अपनी प्रतिक्रिया रखते हुए सरकार के खिलाफ जमकर हमला बोला और कहा कि अगर जल्द किसानों के बारे में सरकार ने नहीं सोचा तो बड़ा अंदोलन किया जाएगा मढशन सनुर फुम सनकार में सरके हाज आज यहाद से इख荟ता ओकिष्ण को चेंए अर्फटा हम लोग इस पीमाना cinoludent आज स्याफ्य ह्वमारे में सीच्ञ को जा दिया तर Nós मुहम्मद रहान पाशा एसान मैं किसान यूनियन का यूबा का जिलाद्यक्षूं यह जो है किसानों का जो दन्ना भुक्तान नहीं हुआ है किसान परिशान है आर्थिक तंगी से गुजर रहा है मेरी सरकार से प्रात्ना है कि जो है जो गरीब लोग है उनका सर्वे कराकर उन वह जो है यह जो है टिकेट पार्टी के हैं अचा इम और मानिय सम्मानित आदमी एडियम और एस्पी साभ जी एस्पी साभ शिवर्णी मीना साभ इन्हों ने जो है आजवाशन दिया लेकिन उन लोगों ने उनकी बात को नहीं माना यह बात जो है विलकुँ सरसर गलत है जब उन煌नी यह उनकी तूळों ने यह कहा यह हम जो है पांच दिन में इसका शैड़ीॉशन कर देंगे आप जो है दो एख कहत्म कर दीजिए तो जब आप दियम और एट भगश्पी कर सकते हैं तो फिर किसकी रस्पेट करेंगे आप तो आप जो है यहांसे किएरी पहँचें झाल झाल झाल